हम Mirabhayanadar के इस समय नवघर इलाके में मौजूद हैं। हमारे साथ जागृत पर्यावरण समिति के अध्यक्ष Amjadkhan साहब भी मौजूद हैं और बार-बार In24news जिस तरीके से Mangroves को बचाने की अपील मुंबईकरों और प्रशासनिक महकमे से कर रहा है, उसी के ये सबसे बड़े पार्ट एंड पार्सल हैं। और हम इनसे ये जानना चाहेंगे कि आज की जो मौजूदा स्थिति है Mangroves को लेकर, उस पर यहाँ तलाटी अधिकारी ने विजिट दिया था, ये पूरा का पूरा मामला क्या है?
सर, ये जहाँ हम खड़े हैं Mangroves, ये छठी बार मैं तलाटी साहब को लाया हूँ कि यहाँ पे भरनी चालू है। आप देख सकते हो फोटो के अंदर, ये देखिए सर, ये बिल्डिंग का पार्ट है, ये साकार प्रीमियम बिल्डिंग है। उसके बाजू में देखिए ना सर, कैसा मैं, ये Mangroves था, ये भरनी होना चालू हो गया। ये गार्डन है सामने। अभी आप मुझे बोलिए, ये हम जहाँ खड़े हैं ये गार्डन बनते हुए फोटो है। अब आप देखिए, पूरा Mangroves नष्ट करने के बाद भी कोई इसके ऊपर कार्रवाई नहीं हो रही है, ना एफ आई आर हो रहा है, ना भरनी रुक रही है। इस बिल्डिंग को इन्होंने जो, अ, दिखाया है कि 50 मीटर के अंदर Mangroves है, ये बिल्डिंग को ओसी हो गया है सर। किस तरीके का मतलब बीएमसी अधिकारी ने दिया है, ये, ये ओसी दिया हुआ है, ये ओसी का प्लान है सर उसका।
ये उसी किसने दिया? बीएमसी ने।
ये कैसे हो सकता है? तलाटी तहसीलदार लिखता है कि 50 मीटर के अंदर Mangroves है, हाई कोर्ट का ऑर्डर है कि 50 मीटर के अंदर बफर जोन है, उसके बावजूद ये बिल्डिंग खड़ी है Mangroves के ऊपर। और ये मलबा अभी गिरा हुआ है, ये छठी मर्तबा सर, आप देख सकते हो, मेरे को लगकर आप देखिए ना, 20 फुट भरनी हुई है इसके ऊपर।
ये मलबा, ये मलबा
छठी बार मैंने यहाँ पे वार्ड अधिकारी को, तहसीलदार को, सर्कल ऑफिसर को, वन अधिकारी, पुलिस, हर एक, आ, व्यक्ति आया था मेरे पास यहाँ पर, आ, 2 फरवरी, आ, 2022 में, जब भी यहाँ पे मैं भरनी नहीं थी, जब भी भरनी वहाँ तक थी, बाकायदा मेरे पास फोटो है, लेकिन इन्होंने आज तक उसको रिपोर्ट ही नहीं दिया है सर।
इन्होंने भरने की बात करी है तो हम आपको बता दें कि ये, ये, ये मलबा, ये मलबे का ढेर आप देख रहे हैं। पहले ये यहाँ कुछ नहीं था, लेकिन अब ये मलबा यहाँ दिख रहा है और मलबे का अंबार लगा हुआ है। आगे तक यहाँ Mangroves, जो वीडियो जर्नलिस्ट से गुजारिश करेंगे कि अपने कैमरे में जूम करके यहाँ के Mangroves के नज़ारे को दर्शकों को दिखाने का प्रयास करेंगे किस तरीके से शहर की सुरक्षा में ये Mangroves मील के पत्थर की भूमिका अदा करते हैं। लेकिन अब इस Mangroves का खात्मा किया जा रहा है और इसे पाटते पाटते आगे तक बढ़ा जा रहा है, चूंकि मंसूबा है कंस्ट्रक्शन का, मंसूबा है खुद के निहित, अ, स्वार्थ साधने का। आपने, आपके मन में जो वहाँ की स्थिति है वो समाप्त हुई तहसील, अ, तलाटी से मिलने के बाद?
तहसीलदार तो बार-बार मेरे साथ आते ही है, सिर्फ विजिट करते हैं, लेकिन उनके भी हाथ में कुछ है नहीं। वो आगे रिपोर्ट देते हैं, लेकिन आगे वाला कुछ आगे काम करता ही नहीं है। तो ये Mangroves बचने वाला नहीं है, Mangrove नष्ट होना है। आप आने वाले वक्त में देखोगे कि यहाँ पे एक साल के बाद बिल्डिंग खड़े रहेगी।
महाराष्ट्र के पर्यावरण मंत्री आदित्य उद्धव ठाकरे साहब गंभीर हैं पर्यावरण की सुरक्षा को लेकर, लेकिन हमारा ये प्रयास उन तक इस यहाँ की वास्तविकता और वास्तुस्थिति को पहुंचाना है, चूंकि वो पर्यावरण को लेकर गंभीर हैं, लेकिन यहाँ पर्यावरण को कत्लेआम किया जा रहा है, Mangroves को नष्ट किया जा रहा है। कुदरत ने जो चीज़ें मानव जिंदगी के लिए प्रदान की है उसके साथ यहाँ पर जो कुछ भी किया जा रहा है उसकी जीती जागती तस्वीरें In24news लगातार दिखाने का प्रयास कर रहा है। और ऐसे में सवाल है पर्यावरण मंत्री आदित्य उद्धव ठाकरे साहब आपसे कि Mirabhayanadar इलाके में जो कत्लेआम मचा है Mangroves का, और यहाँ पर किसी और की ज़मीनों पर कोई और अतिक्रमण कर रहा है, इन तमाम लोगों के खिलाफ कार्रवाई कौन करेगा?
सर यहाँ पे क्या होता है, भरनी तो होती है, लेकिन उसके बाद में देखिए अभी आप दो दिन के बाद होली है, है ना, 2022 में अभी होली है। अब क्या होगा, यहाँ पे ये जितने कचरे पड़े इसमें आग लगा दी जाएगी, ये पूरा Mangroves बुझ जाएगा। ये लिख देंगे कि Mangroves में आग लग गई, लेकिन ये नहीं लिखेंगे कि Mangroves के ऊपर भरनी हुआ है। ये सिर्फ ऐसा ही लिखेंगे कि 50 मीटर के अंदर भरनी हुआ है या 50 मीटर के अंदर बिल्डिंग। जब आप जो जगह पे खड़े हो वो जगह पे Mangroves है, आप लिख क्यों नहीं रहे हो? आप गोल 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 घुमा रहे हो। तो ये मतलब किसी ना किसी तरीके से Mangroves नष्ट बनाने वाली ये जो कमेटी है, ये Mangroves को नष्ट करने वाली कमेटी है, Mangroves बचाने वाली कमेटी नहीं है। तो मैं लोगों से और Mangroves कमेटी से अपील करूंगा कि मैं बार-बार इसी जगह की कंप्लेंट करता हूं और बाकायदा बताता हूं कि कैसा है Mangrove, और डेट वाइज मेरे पास फोटो है, वीडियो है, लेकिन उसके बावजूद आज तक के यहाँ पे कोई कार्रवाई नहीं हो रही है।
अगर आपको लगता है कि कार्रवाई नहीं होता है तो ये मामला जनहित से जुड़े एक पीआईएल हाईकोर्ट में दाखिल क्यों नहीं करते?
सर अभी मैं पहले तो लोक आयुक्त में, लोक अदालत में डालूंगा अभी मैं ये, अब मेरे को बस हो गया, क्योंकि अभी मैंने नवंबर के महीने में कंप्लेंट डाला हूँ। अब मैं इन लोगों से वैताग गया, अब इनको मैं लोक आयुक्त में लेके जाऊंगा और लोक आयुक्त के अंदर जो भी होगा कार्रवाई, और इन बिटवीन उसके बीच में मैं यहाँ से दो, दो से तीन मिनिस्टर को लाके ये मेरी कार्रवाई जो आगे बढ़ नहीं रही है, ये मैं विधानसभा में भी आवाज़ उठाऊंगा और ये कहीं ना कहीं रोकने का काम मैं ज़रूर करूंगा सर। चाहे इसमें कोई बिल्डर हो, सामाजिक कार्यकर्ता हो या कोई भी ऑफिसर हो, अगर ये अगर गलत हो रहा रहेगा Mangroves के साथ तो सर मैं उसके ऊपर कार्रवाई करने की पूरी पूरी कोशिश, और अभी आने वाले दिन पे मैं भूख हड़ताल पे भी इसके लिए बैठने के लिए तैयार हूँ।
तो कुल मिलाकर पर्यावरण जागृत पर्यावरण समिति के अध्यक्ष Amjadkhan का ये कहना है कि वो सरकारी महकमे से लगातार पत्राचार कर रहे हैं, लेकिन उन्हें कोई जवाब नहीं मिल पा रहा है। हमारे जिस जगह पर हम खड़े हैं यहाँ पर तलाटी अधिकारी और सरकारी महकमे के कर्मचारी भी मौजूद हैं, वो भी अपनी अपने काम को निष्ठा से अं-, अंजाम दे रहे हैं। और हमारा ये प्रयास होगा कि क्या ये बात यहीं तक सीमित रह जाएगी, क्या इस मामले को ऐसे ही ठंडे बस्ते में डाल दिया जाएगा? यदि ऐसा है तो ये दुर्भाग्यपूर्ण है, क्योंकि हर शहर में रहने वाले नागरिकों की सुरक्षा वहां के पर्यावरण की तरफ से किया जाता है, लेकिन पर्यावरण का ही यदि कत्लेआम कर दिया जाएगा, उसे ही प्रदूषित कर दिया जाएगा, तो हमारी सुरक्षा कौन करेगा? हमारे साथ भाईंदर नवघर के तलाटी अधिकारी Nitinpingle साहब हैं और हम यहाँ पिछले कई दिनों से Mirabhayanadar के खासकर Mangroves की हम, अ, विजिट कर रहे हैं और बात, लगातार ये बताने का प्रयास कर रहे हैं कि किस तरीके से Mangroves का डिस्ट्रक्शन किया जा रहा है जो कुदरत के लिए हानिकारक है। पिंगले साहब, एक बात बताइए, यहाँ पे Mangrove जिस तरीके से कत्लेआम किया जा रहा है, इस ये किस किस विभाग की जिम्मेदारी है इसको संरक्षण देना?
यहाँ पे जो वसुंधरा Vasundhra संवर्धन ट्रस्ट है, उन्होंने एप्लीकेशन दिया था कि जो नवघर का जो पुराना सर्वे नंबर 285 नया 86 इसमें Mangrove का रिस्ट्रिक्शन हुआ है, ऐसे उन्होंने कंप्लेंट दिया था। तो वो कंप्लेंट के आधार पे हमने उनके साथ विज़िट किया था। विज़िट होने के बाद सर्वे नंबर पुराना 285 नया 86 का 2 इसमें Mangrove का डिस्ट्रिक्शन हुआ है, ऐसे रिपोर्ट हमने किया था। उसके अगेंस्ट कांदलवन समिति जो है तालुका का, उसमें तहसीलदार रहते हैं, उसमें पुलिस स्टेशन के सीनियर भी आए रहते हैं और बीएमसी के वार्ड ऑफिसर, वो भी यहाँ पे आके साइड विजिट हुआ था। उसमें फॉरेस्ट के ऑफिसर भी थे। फॉरेस्ट के ऑफिसर ने भी वहाँ पे जो है उनका उनका अभिप्राय तहसीलदार साहब को दिया रहेगा। अगर तहसीलदार साहब इसमें Mangrove का डिस्ट्रिक्शन हुआ है ऐसे अगर फॉरेस्ट वाले देते हैं और उनके यहाँ से लेटर आता है तो तलाटी या सर्कल जो भी है वो प्रॉपर जो है पर्यावरण एक्ट के कहते जो भी उनका डिस्ट्रिक्शन कर रहे हैं उनके ऊपर या ज़मीन मालिक जो भी है उनके ऊपर गुना दाखिल कर देगा। और इनका अभी नया कंप्लेंट ऐसे है कि 86 का 2 में आपने दिया है, लेकिन 86 का 1 जो है इनका कहना है कि ये जो ओसवाल बिल्डर के नाम पे उसमें भी फॉरेस्ट का डिस्ट्रिक्शन हुआ है। लेकिन हमारा जो थोड़ा सा ये कन्फ्यूजन है कि 86 का 1 जो है वो रोड के वो साइड में और थोड़ा सा Mangrove को छोड़ के आ रहा है और उसमें Mangrove नहीं है। अगर इसमें थोड़ा सा भी इनका और हमारा थोड़ा सा भी डिस्प्यूट है तो हम लोग इसमें गवर्नमेंट सर्वे करेंगे। हम लोग, मैं तहसीलदार को, तहसीलदार साहब को मैं लेटर लिखूंगा कि 86 का 1 और 86 का 2 का जो भी हो गवर्नमेंट सर्वे हो, अगर उसमें सिद्ध होता है कि 86 के 1 में भी Mangrove का डिस्ट्रिक्शन हुआ है तो वो हिसाब से रिपोर्ट भेज के उनके ऊपर भी कार्रवाई होगा।
जिस तरीके से गर्मी का पारा बढ़ रहा है, तापमान अपनी जगह पर चरम पर जा रहा है, उस तरीके से इस भीषण चिलचिलाती धूप में भी महसूल विभाग के अधिकारी अपने काम को पूरी निष्ठा के साथ कर रहे हैं। और इनका ये कहना है कि आने वाले दिनों में जो भी डिस्प्यूट जागृत पर्यावरण समिति और सरकारी महकमे के बीच है, वो हम ऑन पेपर इसे बैठकर सुलझाएंगे और जो भी इसमें दोषी होगा इसके खिलाफ कार्रवाई करेंगे। बशर्ते यह है कि तहसीलदार साहब को इसमें इनिशिएटिव लेना होगा। एक अंतिम सवाल आपसे पूछना चाहूँगा, यदि Mangrove के ऊपर कोई भरनी करता है तो ये किसकी जिम्मेदारी होती है उसके ऊपर?
Mangrove के ऊपर अगर भरनी करते हैं तो उसके ऊपर सबका जिम्मेदारी है। उसमें महसूल विभाग भी आया, तहसीलदार आए, अपना महानगर पालिका भी आए और पुलिस स्टेशन भी आए। Mangrove पे के ऊपर जो भी भरनी होगा पर्यावरण एक्ट के तहत जो भी कांदलवन पर्यावरण समिति जो भी है उसमें जो भी सदस्य है उनका सबका लाइबिलिटी है।
Mirabhayanadar महानगर पालिका के कमिश्नर साहब की ओर से यहाँ वन महोत्सव का आयोजन इंद्रलोक के स्वर्गीय बाला साहेब ठाकरे मैदान में आयोजित किया गया था, जिसमें In24news का प्रयास था कि किस तरीके से वनस्पतियां हमारे जीवन में मील के पत्थर की भूमिका अदा करती हैं और उसी में एक पार्ट Mangrove का भी है। हमने ये प्रमुखता से बताने का प्रयास किया था कि हमारी कुदरत की जो चीज़ें हैं उनके साथ छेड़छाड़ यानी बड़े पैमाने पर जानमाल का धोखा और जलवायु परिवर्तन से भी इनकार नहीं किया जा सकता, चूंकि चेंज क्लाइमेट को लेकर पूरा विश्व परेशान है और ऐसे में मुंबई से सटे Mirabhayanadar इलाके में बड़े पैमाने पर सैकड़ों एकड़ की जमीन पर Mangroves फैले हुए हैं और इस Mangroves का कत्लेआम किया जा रहा है। अब ये जवाबदेही किसकी होगी, ये आने वाला समय बताएगा, लेकिन In24news का OperationMangrove का ये प्रयास बदस्तूर जारी रहेगा। किसी भी शहर का विकास जितना जरूरी है, वहां के पर्यावरण की सुरक्षा भी उतनी ही जरूरी है, क्योंकि समाज में लोग जो रहते हैं उनकी सुरक्षा की सबसे ज्यादा जिम्मेदारी पर्यावरण पर होती है। लेकिन पर्यावरण का किस तरीके से नुकसान किया जा रहा है, इसकी जीती जागती तस्वीरें आपके सामने हैं। ये Mirabhayanadar का इलाका है और यहाँ पर जिस तरीके से भाईंदर खाड़ी से लगकर कई एकड़ क्षेत्रफल के भूखंड पर Mangroves पसरा हुआ है, उन Mangroves को कैसे यहाँ कुचलकर उसके ऊपर भरनी की जा रही है। और यहाँ पर कुछ दिन के बाद ये कहने में कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी कि यहाँ गगनचुंबी इमारतें खड़ी कर दी जाएं। और इस भूखंड के ठीक बगल में इस गगनचुंबी इमारत को आप देख सकते हैं। यहाँ पर इसको लेकर उहापोह की स्थिति बची हुई है। जागृत पर्यावरण समिति के अध्यक्ष Amjadkhan यहाँ पर तलाटी अधिकारी और महाराष्ट्र के महसूल विभाग के साथ यहाँ पहुंचे हैं और इससे पहले In24news ने इस इलाके का जायजा लिया था और दर्शकों को ये बताने का प्रयास किया था कि कैसे Mangroves की अहम भूमिका किसी शहर की सुरक्षा को लेकर होती है। चूंकि मुंबई शहर तीनों तरफ से अरब सागर से घिरा हुआ है और मुंबई से सटे जो आसपास के इलाके हैं वो भी बहुत ज़्यादा सुरक्षित नहीं हैं और ऐसे में उन तमाम शहरों की, उन तमाम इलाकों की सुरक्षा Mangroves करते हैं। क्योंकि पानी का जो बहाव होता है, उसकी जो गति होती है, उस गति को कम करने का काम Mangroves करता है। लेकिन Mangroves को पूरी तरीके से यहाँ कत्लेआम किया जा रहा है। यहाँ आपको फर्श हम दिखाने की कोशिश करते हैं कि किस तरीके से यहाँ अलग-अलग इलाकों की डबरीज यहाँ पर मलबे को लाकर डाला गया है और Mangroves का कत्लेआम किया जा रहा है। कुछ जगहों पर यहाँ Mangroves में आग भी लगाई गई है। हम यहाँ किसी की खिलाफत या किसी का विरोध करने नहीं आए हैं, लेकिन प्रशासनिक महकमे में बैठे अधिकारियों को ये बताने का प्रयास कर रहे हैं कि आप जिस तरीके से Mangroves की सुरक्षा को लेकर गंभीर हैं, वहीं दूसरी ओर Mangroves का कत्लेआम किया जा रहा है और ये जिम्मेदारी न सिर्फ राज्य सरकार की है, न सिर्फ मनपा प्रशासन की है, न सिर्फ पुलिस प्रशासन की है और न सिर्फ वन विभाग की है और न सिर्फ Mangroves प्रोटेक्शन सेल की है, बल्कि ये तमाम लोगों की भी जिम्मेदारी है कि अपने अपने इलाकों में यदि Mangroves का कत्लेआम होता वो देख रहे हैं तो इसकी जानकारी वो तत्काल प्रशासनिक महकमे को दें, ताकि जिन लोगों पर आरोप है उनके खिलाफ प्रशासनिक कार्रवाई हो सके। हमारा ये प्रयास बदस्तूर जारी रहेगा और हम आगे भी बढ़ेंगे और यहाँ की जिस तरीके से वास्तुस्थिति हमने आपको बताने का प्रयास किया है, ये प्रयास हमारा आगे भी जारी रहेगा। वीडियो जर्नलिस्ट देवानंद सिंह के साथ संजय मिश्रा, In24news, Mirabhayanadar.